नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। ये वीडियो होने वाला है Canterbury Kings versus Pakistan A के बीच न्यूजीलैंड में जो टूर मैच खेला जा रहा है। गाइस पहले बता दूंगा कि कैंटरबरी किंग अपना जो स्क्वाड है ना, लॉन्च किया है ऑफिशियली वो 12 मेंबर का है। उसमें एक भी इनके जो बेसिक बड़े प्लेयर्स है वो एक भी नहीं है। इवन इनका सेकंड इलेवन भी नहीं खेलने वाला है। इनका थर्ड फोर्थ आप बोल सकते हो यूनिवर्सिटी लेवल के प्लेयर्स खेलने वाले हैं। नो डाउट न्यूजीलैंड में ज़्यादातर अच्छे प्लेयर्स न्यूजी यूनिवर्सिटी लेवल से उठ के आते हैं, बट सभी न्यू एंड एकदम से अननोन प्लेयर खेलने वाला है। तो क्या होगा इस इस मैच में हम लोग PREDICT करेंगे, इस वीडियो में करेंगे dream11, grand league, small league, सभी लीग्स के बारे में डिस्कस। तो मेक श्योर करना आप वीडियो एकदम ध्यान से अंत तक देखो, बिकॉज एक तो इंपॉर्टेंट होगा कौन से प्लेयर्स इंपॉर्टेंट होने वाले हैं एंड कौन से टीम विन करने वाला है। बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, मेक श्योर करना पूरा वीडियो देखो आप एंड ग्रैंड लीग विन करोगे मेरे हिसाब से इस मैच में कोई ना कोई बंदा आप में से 200% ग्रैंड लीग विन करेगा एंड मैं कल विनिंग भी शेयर करूंगा आपको, इतना मैं कॉन्फिडेंट हूँ ये मैच लेके। तो मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो। चैनल में नहीं हो अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। क्यों सब्सक्राइब करोगे? Because women super smash, T twenty, main super smash, बहुत सारे मैचेस जितने भी चल रहे हैं गाइस, बिग बैश का कवरेज आपको इसी चैनल में मिलेंगे। तो आप मेक श्योर करना कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो एंड चाहो तो हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना, but YouTube channel and YouTube videos अगर ग्रैंड लीग चाहते हो तो इंपॉर्टेंट है तो सब्सक्राइब कर देना। fantasyduniya टेलीग्राम पे जाके आप सर्च कर सकते हो ये नेम fantasyduniya, और डायरेक्ट लिंक मैं कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा। कहाँ पे कमेंट सेक्शन में पिन करके रखेंगे हम डायरेक्ट लिंक, और आप सर्च भी कर सकते हो fantasyduniya. ये कुछ विनिंग बिग बैश लीग का लास्ट मैच में हम लोग का था, जहाँ पे झाई रिचर्डसन कैप्टन थे एंड एलेक्स कैरे वीसी था हम लोग के लिए, एंड बहुत ही ज़बरदस्त एक मैच था, एजे टाई भी था हमारे लिए। आई होप ये कंटिन्यू रहेगा। आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना अगर नहीं हो तो, ठीक है। वेन्यू होगा गाइस ये लिंकन में खेला जाएगा। यहाँ पे ज़्यादातर इंटरनेशनल मैचेस खेले नहीं जाते, तो मैं आपको एग्जैक्ट एवरेज स्कोर बता नहीं पाऊंगा, बट बेसिकली न्यूजीलैंड में अच्छे खासे स्कोर्स बनते हैं एंड ये बहुत ही ज़्यादा डोमेस्टिक ग्राउंड है, ठीक है। इसमें आप देखोगे 140 150 बनाएंगे एंड मैं एवरेज स्कोर नहीं लिखा, सबसे बड़ा रीज़न है ना इनके बारे में, ये बहुत बहुत ही वीक है, बहुत ही वीक है। तो पूरा पूरी डिपेंड करेगा टॉस के ऊपर। अगर पाकिस्तान बैटिंग करेगा तो 200 के करीब बनाएगा, प्रोबेबली 180 से 200 के करीब बनाएंगे। और अगर ये वाला बंदा बैटिंग किया ना, I mean CK team batting किया तो आई थिंक डेढ़ सौ के नीचे बनना चाहिए, ऐसा मेरा एक्सपेक्टेशन है। अगर पाकिस्तान ने बहुत गंदा बॉलिंग नहीं कर दिया तो डेढ़ सौ के नीचे बनेंगे, ठीक है। अब मैं आता हूँ सीके के तरफ से, इसमें मिच है जो खेल रहा है, बाकी जो है उनका विकी वो नहीं खेल रहा है, कैम फ्लेचर। तो मिच है गाइस, नमीबिया अंडर 19 के लिए खेल के आ रहे हैं गाइस। कीपिंग करते हैं, कभी कभार नहीं भी करते हैं, बट शायद कीपिंग करेंगे बिकॉज दूसरे जेन्युइन कीपर है नहीं इनके पास। ये मिडिल ऑर्डर बैटिंग करेंगे, बहुत शानदार रिकॉर्ड इनका है नहीं। मिडिल ऑर्डर आई मीन शायद छः फोर डाउन की फाइव डाउन ये बैटिंग करने वाले हैं कल, ठीक है। Jack Boyle, Jack Boyle I think एक इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा, मैंने बोल करके रखा। इन्होंने छह इनिंग्स में 144 रन किया था फोर मैचेस में। रिसेंट मैचेस देखो चार बयालीस अठारह सात तेरह चौबीस, इनमें से फोर मैचेस के रिकॉर्ड बहुत सारे हैं। एंड गाइस यहाँ पे छः मैचों में इन्होंने एक सौ चौवालीस रन भी किया था। आई थिंक इस टीम का सबसे मेन बैट्समैन होने वाले हैं, ये कैप्टनसी भी करेंगे एंड पक्का कल खेलने वाले हैं, ठीक है। Nick Quant I think middle order खेलेंगे। ये इनका ना अगर देखो 12 मैच 16 इनिंग्स में पाँच रन था। कहाँ पे था गाइस ये रन था इनका, जो इनके मैचेस खेले जाते हैं गाइस एक यूनिवर्सिटी लेवल का टूर्नामेंट होता है गाइस जिनका नाम है डिज़ाइनर होम्स मेट्रो प्रीमियरशिप। तो वहाँ पे खेलते थे इन्होंने, खेलते हुए इन्होंने अच्छा खासा रन बना के रखे हैं। Nick Quant highest run getter था उस टूर्नामेंट का, बट ये आइडियली शायद मेरा मानना है कि टू डाउन थ्री डाउन खेलने वाले, even one down two down भी खेल सकते हैं, प्रोबेबली ये ओपन नहीं करने वाले हैं, ठीक है। अगर ओपन करते हैं अच्छी चॉइस भी है आपके पास, बट कितने रन करेंगे ये डाउट है, बिकॉज जो पाकिस्तानी लाइनअप्स है बॉलिंग वो वर्ल्ड क्लास लाइनअप है, ऐसा नहीं कि बहुत अच्छा है, बट हाँ उनको इंटरनेशनल मैचेस आते हैं, वो बड़े लेवल के मैचेस खेल के आ रहे हैं, इवन पीएसएल तक खेल के आ रहे हैं, और ये जो खेल के आ रहे हैं ये सुपर स्मैश लेवल का भी मैचेस नहीं खेल के आ रहे, इतने उससे भी घटिया मतलब बहुत नीचे लेवल के मैचेस खेल के आ रहे हैं, बड़े लेवल के मैचेस ज़्यादा खेले नहीं। तो आई होप एक तो इनएक्सपीरियंस होंगे, दूसरा गाइस कितना बैटिंग अच्छा आता है ये भी डाउट है मुझे। ये and H Chamberlain I think open कर सकते हैं कल, ठीक है। एच चंबरलिन कभी कभार पार्ट टाइम बॉलिंग भी कर लेते हैं, बहुत खास नहीं है, मिडिल ऑर्डर बैट्समैन है बेसिकली। मैथ्यू है आई थिंक एक बॉलिंग ऑलराउंडर सेक्शन में सबसे अच्छी चॉइस है। कंपेयर करोगे तो आप इफ्तिकार अहमद अगर कल बॉलिंग से चार विकेट ले गया तो वो एकदम से अलग बात हो जाएगा गाइस, जो होना नहीं चाहिए। आइडियली इफ्तिकार अहमद बॉलिंग शायद कल ना भी करे, रीज़न नहीं है करना। इवन हो सकता है कि हाँ इनसे इफ्तिकार अहमद से बॉलिंग करा रहा है बिकॉज बड़े दूसरे प्लेयर्स हैं नहीं, बट करना नहीं चाहिए इफ्तिकार को। इन्होंने चार मैच चार इनिंग्स में पचहत्तर रन बारह ओवर एक विकेट था इनका फोर मैचेस में। उसका आगे बारह मैच पंद्रह इनिंग्स में तीन सौ इक्यासी रन है। आप इनको पार्ट टाइम बॉलिंग करते हुए दिखोगे एंड मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करोगे, बैटिंग करते हुए दिखोगे, ठीक है। ब्लैक कोबर्न को आप ट्राई कर सकते हो, एक लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिन है जिसको हम लोग चाइना मैन भी बोलते हैं अक्सर। देखो अब रीजन समझो, मैं ना शायद इनको ड्रॉप कर जाऊं। इनका रिकॉर्ड देखते हो तो ठीक ठाक है zero zero one four, but ये 2020 जनवरी में प्लेड फॉर न्यूजीलैंड 11 के लिए खेला है गैस इन्होंने बांग्लादेश के खिलाफ, वहाँ पे चार विकेट था इनका, चार सत्रह एंड बारह मैच पैंतीस विकेट है इनका। ये जो मैंने टूर्नामेंट अभी बोला ना डिजाइनर होम्स मेट्रो, जहाँ पे निक क्वांट खेल के आ रहे, इन्होंने बारह मैच में पैंतीस विकेट लिया। वो ओडीआई टूर्नामेंट नहीं है वो, वहाँ पे guys T twenty ODI and test match, I mean three day tournament तीनों होता है एक साथ, तो वो मिला के होता है। तो उसमें इन्होंने बारह मैच में पैंतीस विकेट लिया था and second highest wicket taker रहा था। बट ये लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिन करेंगे एंड आई थिंक पाकिस्तान सब कॉन्टिनेंट के देश एंड पाकिस्तान आई थिंक सबसे अच्छा स्पिन खेलते हैं गाइस, अगर आप कंपेयर करोगे इवन इंडिया से भी, इंडिया भी गाइस आप फंसते हुए दिखोगे, बट पाकिस्तान को बहुत कम टाइम होगा फंसते हुए दिखोगे। इवन जो आ, आ, इस सोदी था गाइस उनको भी अच्छा खेला था, आई होप कल भी अच्छा खेलेंगे पाकिस्तान के मिडिल ऑर्डर बैट्समैन इनको ब्लैक कोबन को जो लेफ्ट आर्म रिस्ट स्पिन करते हुए दिखोगे। जनता का सिलेक्शन भी इनका बहुत ही कम है। सीन डेवी आई थिंक बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर होने वाला है, जनता का सिलेक्शन है ही नहीं इनके पास, शायद दो तीन परसेंट होगा। छः मैच तीन इनिंग्स में इन्होंने दस थर्टी नाइन रन किया बैटिंग से। बयालीस ओवर में दस विकेट है इनका। कहाँ पे फोर मैचेस में, जहाँ पे बड़े बड़े प्लेयर्स खेले थे गए सुपर स्मैश फोर मैचेस में छः मैच में इनका दस विकेट है। I think forty two overs डालते हैं। आई थिंक इस मैच में सबसे अच्छे चॉइस भी होने वाले अगर कंपेयर करोगे Jack Boyle and Sean Davey, ये दो आई थिंक सबसे इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। इन दोनों को मिस मिस मत करना। एंड अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग होगा तब तो एकदम गलती से भी मिस मत करना। ये बैटिंग भी कर सकते हैं, शायद टू डाउन थ्री डाउन बैटिंग करे। मैं कंफर्म नहीं हूँ बैटिंग ऑर्डर तो मैं आपको बता दूंगा आपको प्लेइंग इलेवन निकलते ही, तो बैटिंग ऑर्डर लेके चिंता मत करना। बट हाँ ये बैटिंग कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि इनको बैटिंग नहीं आता है। रिसेंट फॉर्म एक विकेट जीरो एक, फिर दो, फिर जीरो, एक मैच में छः विकेट लेके बैठा है। जैक्सन लेथम दस मैच में पच्चीस विकेट है, right arm medium guys. Jackson Latham को भी अच्छे खासे बैटिंग आ जाता है, ये भी मिडिल ऑर्डर खेलते हैं, शायद ना खेले कल, बट हाँ इनको भी आता है बैटिंग, याद रखो। टाइलर लॉटन लेग स्पिन ग्यारह मैच ग्यारह इनिंग्स में दो सौ तिहत्तर रन। कल मुझे लग रहा है कि लॉटन शायद बैठते हुए दिखोगे आप, ऐसा मेरा मानना है। प्रोबेबली ये बैठेगा बिकॉज बाकी का तो मुझे लग रहा है कि खेलना चाहिए। फ्रेसर शीट शायद खेलेंगे, राइट आर्म मीडियम तीन मैच बीस ओवर में तीन विकेट है। एंड नहीं गाइस लॉटन भी शायद खेलेगा बिकॉज ये बैट्समैन है एंड बैट्समैन है नहीं इनके पास ज़्यादा। हेनरी शिपले को जरूर लेना चाहिए, राइट आर्म मीडियम, आप जीएल में ट्राई करना। ये सुपर स्मैश खेला था दो हज़ार अठारह में, उसके बाद से ये चांस नहीं मिला था, बहुत खास ऑप्शन है नहीं, बट हाँ बॉलिंग अगर फर्स्ट लेगा तो डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हो। थियो वैन वेरकॉम गाइस फोर मैचेस के स्क्वाड में था कैंटरबरी का, एक मैच खेला था जहाँ पे पांच ओवर डालते हुए जीरो विकेट लिया था फोर्ड में। ओवरऑल टी ट्वेंटी करियर में इन्होंने पंद्रह मैच में ग्यारह विकेट लेके रखे। ये थोड़े एक्सपीरियंस प्लेयर भी है एंड dream11 में शायद इनका सेवेंटी फाइव परसेंट जैसा सिलेक्शन है, बट ये क्या करेंगे लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, तो अगर सेकंड इनिंग्स होगा तो मैं शायद इनको ड्रॉप कर जाऊँ। क्यों रीजन समझो, आई थिंक इन्होंने अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग किया ना ये कैंटरबरी वाला, तब शायद 100-150 के करीब तो बनना ही है, शायद 120 130 कुछ ऐसा बनने वाला है मैक्सिमम, बिकॉज आप अगर पाकिस्तान के बॉलिंग लाइनअप देखो वो चल नहीं रहा है, बट हाँ उसके उनके पास हसनाइन है, हरिस रऊफ है, उस्मान कादिर कल बहुत अच्छे परफॉर्मेंस दे सकते हैं, अमाद बाट है जो पी एस पाकिस्तान कप में अच्छे परफॉर्मेंस दे के आ रहे हैं, तो ये टीम्स अच्छे लग रहे हैं मुझे, ठीक है, आजकल के लिए, ठीक है। पाकिस्तान की तरफ अगर हम लोग आते हैं तो कुछ प्लेयर ऐसे हैं जैसे कि रोहेल नजीर वन डाउन खेलेगा तो जरूर लेना, फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग करेगा मस्ट पिक। हुसैन तलाट अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग हुआ तो as a differential player try कर सकते हो, टू डाउन बैटिंग करेंगे। हैदर अली ओपन कर रहे हैं और इवन वन डाउन खेल रहे हैं, ओपन कर रहे हैं तो ओपन करेंगे फिर से, तो ये बहुत अच्छे कैप्टन ऑप्शन है। खुशदिल शाह को गाइस मिडिल ऑर्डर में भेजा गया, अगर कल हैदर अली नहीं खेला तो शायद खुशदिल शाह कल वन डाउन आ सके, तब खुशदिल शाह एक अच्छे खासे चॉइस होंगे। जीशन मलिक एक मैच में बहुत तगड़ा खेला था, मैं आपको बाद में आता हूँ उसमें। असदुल्ला शफीक को भी कल शायद मौका मिले एंड शायद कल ये ओपन कर ले। इफ्तिखार अहमद को आई थिंक बैठाना चाहिए, आई डोंट नो क्यों पाकिस्तान खिला रहा है, बिकॉज इतना लो लेवल के प्लेयर टीम के अगेंस्ट भी अच्छा खेल नहीं रहा है एंड गाइस ये यंग प्लेयर नहीं है इफ्तिखार अहमद, तो इनको बैठाना चाहिए। I don't know Pakistan team management करते क्या है, मैं एकदम सा मतलब मैं सबसे घटिया टीम मैनेजमेंट होगा इनका शायद।
बिकॉज देखो इन्होंने मोहम्मद आमिर को जो अट्ठाईस उनतीस साल है वन साइडेड कर दिया, फिर ये खिलाता है वहाब रियाज को, ये खिलाते इफ्तिकार अहमद को, मुझे एग्जैक्ट या याद नहीं है इनका उम्र कितना है, आई थिंक थर्टी थर्टी वन होंगे एंड बहुत इंप्रेसिव परफॉर्मेंस भी नहीं है इनका recently. Ahmad Butt right arm first guys, इनको ये अच्छे खासे विकेट टेकर है। अगर आप देखते हो ये जो मैचेस हुए इसके आगे के मैचेस अगर आप गौर करते हो इनका, तो एक में तीन विकेट लिया था, एक में तीन विकेट लिया था, तीन बाईस, तीन अड़तीस, दो इक्यावन, दो ट्वेंटी नाइन, एक विकेट, तो अच्छे खासे विकेट टेकिंग ऑप्शन है। बट रिसेंटली ये परफॉर्मेंस दिया नहीं था अब तक, तो I think first innings bowling करेगा तो अच्छे खासे डिफेंशियल पिक होंगे अहमद भट्ट, जरूर ट्राई करो, मैं तो अपनी टीम में रखूंगा। D Aziz lower order as a batsman, hard hitter batsman खेलेंगे। हरीश रॉफ सबको मालूम है इंटरनेशनल प्लेयर है, वहाब रियाज को कल शायद चांस मिले ऐसा मेरा मानना है। मोहम्मद हसनैन का इस सीजन च, अच्छा चला नहीं। मूसा खान जो पीएसएल में ठीक ठाक परफॉर्मेंस था, इनको भी पाकिस्तान लेके चल रहा है। उस्मान कादिर लेग स्पिनर है, जिम्बाब्वे के अगेंस्ट अच्छा रिकॉर्ड था रिसेंटली, चार तीन एक विकेट है लास्ट कुछ मैच को छोड़ के। जफर गोहर ये कल खेल, खेल सकते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करेंगे। तो पाकिस्तान ने जो मैचेस खेल के आ रहा है वहाँ पे हैदर अली ओपन किया था दो इनिंग्स में छः एंड फिफ्टी वन, जीशन मलिक दो में एक एंड बावन, रोहेल नज़ीर का दो एंड बीस था, हुसैन तलत पाँच आठ चार, दोनों फ्लॉप था, दोनों अच्छी टीम के अगेंस्ट फ्लॉप था। कल टीम अच्छा नहीं है तो कल कल शायद ये रन कर जाए बहुत ज़्यादा। डी अजीज थ्री डाउन खेले थे ट्वेंटी एट। अहमद भट्ट दोनों मैच में बॉलिंग से परफॉर्मेंस खराब किया था। इफ्तिकार अहमद ने लास्ट मैच में बॉलिंग किया था, तो ये अगर बॉलिंग करेगा ना ये विकेट लेके जा सकता है, ऐसा मेरा मानना है, बिकॉज ये वीक टीम के अगेंस्ट ना थोड़ा एक्सपीरियंस काम देगा। एंड इफ्तिकार अहमद का पास बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस है। खुशदिल शाह एक मैच में बॉलिंग किया था, आई डोंट थिंक ये कल बॉलिंग करेंगे। उस्मान कादिर आई थिंक ये ना बहुत अच्छा की प्लेयर होगा। लास्ट मैच में इन्होंने तेईस रन किया था, बट इन्होंने दो ओवर इक्कीस में जीरो किया था। जो ये टीम है ना, ये शायद इनका जो स्पिन है, लेग स्पिन है, वो खेलते हुए दिक्कत में पड़े, ऐसा मेरा मानना है। हरीश रॉफ को आप ट्राई करना जरूर, मस्ट पिक है। मोहम्मद हसनैन को लेके चलो कल, बिकॉज ये कल विकेट ले सकते हो टीम के अगेंस्ट। एंड मोहम्मद मूसा को दो मैच खिलाया गया, दोनों मैच में एक एक विकेट मिला, तो ये एक थोड़े डिफरेंशियल चॉइस हो सकते हैं आपके लिए, ठीक है। एनालिसिस क्या होता है, सी के टू वीक, ऐसा मेरा मानना है। Their players are playing in university level, यार बहुत ही छोटे लेवल से खेल के आ रहे हैं, कहाँ पे यूनिवर्सिटी लेवल से खेल के आ रहे हैं, तो अपनी टीम में इनको कम ही लो इनके players and one sided Pakistani बनाना बहुत कुछ डिपेंड करेगा टॉस के ऊपर। पाकिस्तान अगर बॉलिंग करता है शुरू में तो इनके एटलीस्ट चार बॉलर लेके चलो, अगर फर्स्ट इनिंग्स बैटिंग करता है तो एटलीस्ट टॉप के थ्री लेके चलना। इवन ऐसा टीम बनाना जहाँ पे गाइस अगर पाकिस्तान चेस किया तो टॉप के दो बैट्समैन जीशान एंड हैदर अली को रख के बाकी सब बॉलर्स भर लो। आई थिंक कल सभी विकेट मिलेंगे एंड कल पाकिस्तान बहुत खुश भी होने वाला है। इफ्तिखार अहमद अगर बॉलिंग करे तभी लेना, बिकॉज बैटिंग तो ये बहुत नीचे करेंगे and I don't think important है बैटिंग से गाइस। एंड लास्ट मैच में दो ओवर किया था तो डर है थोड़ा, टू पॉइंट फाइव ओवर किया था even, but I expect lots of changes in Pak unit, ऐसा मेरा मानना है। कल शायद आप देखो जो वहाब रियाज आते हुए, इफ्तिखार अहमद शायद शायद कल बैठे, इवन हैदर अली को भी शायद पाकिस्तान कल रेस देंगे, ठीक है, बिकॉज असदुल्ला शफीक को भी इनको खिलाना है। सेफ कैप्टन हैदर अली मेरे हिसाब से सबसे सेफेस्ट कैप्टन है। Any Pak bowler if they bowl first over, जो भी uh, मतलब फर्स्ट uh, अगर फर्स्ट बॉलिंग करता है तो any Pakistan bowler like Mohammad Hasnain को भी बना सकते हो वाइस कैप्टन। हरीश रॉफ अच्छे खासे चॉइस है, जो बीबीएल भी खेले, बहुत अच्छा परफॉर्मेंस भी था।
फिर अगर आप चाहते हो उस्मान कादिर को मेरे हिसाब से बहुत अच्छा वाइस कैप्टन चला सकते हो। अगर हैदर अली खेले तो वो सबसे अच्छे कैप्टन चॉइस होंगे। Rohail Nazir Zeeshan Malik is also a good choice guys, specially Zeeshan Malik जो फर्स्ट मैच में खेला था बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त था ये फर्स्ट मैच वाला इनिंग्स, तो आई होप कल चले, ठीक है। तो वीडियो पसंद आए तो जल्दी से लाइक कर दो एंड यस हाँ, चैनल में न्यू हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम फाइनल इन्फॉर्मेशन टेलीग्राम पे मिलेगा। मैं दो टीम बनाया फिलहाल, जहाँ पे एक में हैदर अली कैप्टन है, मैंने वाइस कैप्टन उस्मान कादिर को रखा। फिलहाल जैक बॉयल, निक कवान को इसमें ट्राई किया, मैथ्यू हे को ले लिया एंड एस डेवी। तो ये देख के आपको समझ में आ रहा होगा मैं चार बॉलर ले लिया पाकिस्तान का। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ पाकिस्तान फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग करेंगे एंड दस विकेट चटकाएगा, जहाँ पे अहमद शायद डेट डालेंगे हरीश रॉफ के साथ साथ मोहम्मद हसनैन अच्छे खासे बॉलिंग करेंगे एंड उस्मान कादिर को शायद दो से तीन विकेट मिले, ये मेरा मानना है। तो ये मैं एक टीम बनाया, ये आप सेफ जाने के लिए हरीश रॉफ भी अच्छे वीसी ऑप्शन है, बट आई थिंक इनको पेस खेलने की आदत है थोड़ा मोड़ा, तो शायद <clears throat> सॉरी उस्मान कादिर शायद अच्छा खेल जाए, बट हरीश रॉफ बहुत ज़्यादा पेस है गाइस, याद रखो, ये भी अच्छे वाइस कैप्टन ऑप्शन है। एक और टीम मैंने बनाया इनके साथ, जहाँ पे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ पाकिस्तान फर्स्ट बैटिंग करेगा, कैप्टन हैदर को रखा, वीसी रखा जीशन को एंड गाइस इसमें मैंने क्या किया, रोहेल नज़ीर को ले लिया, जैक बॉयल लेना है गाइस, मैथ्यू है यहाँ से बेस्ट चॉइस है, जे लैंथम, टी वैन वोक, एस डेवी। तो यहाँ से मैं लैंथम को ड्रॉप कर दूंगा एंड एक्स्ट्रा पाकिस्तानी बैट्समैन को ले लूँगा जो गाइस टू डाउन खेलने वाला है, वो मैं आ, कल देखता हूँ। फिलहाल मैंने वैन वीक एंड एस डेवी को लिया। आप आ, एक प्लेयर को जरूर ट्राई करो, दो प्लेयर इनफैक्ट मेरे हिसाब से बहुत अच्छा होने वाला है आपके लिए। देखो ये कोई नहीं खेलने वाला है, ठीक है, विल विलियम्स, फिर एड नूटल, ये कोई नहीं खेलने वाला है, डैरल मिशेल, सी मैकॉन्ची, ये इनको बेकार में जनता सिलेक्ट करके रखे, मुझे नहीं मालूम कौन बोला इनको। हाँ, एच शिपले को ट्राई करना, इनका रिकॉर्ड अच्छा खासा है, मैंने आपको दिखाया भी था। अगर जेड गोहार खेलता है तो गोहार को, बे कैबन जो गाइस लेफ्ट आर्म स्पिनर है, second highest leading wicket taker भी था, इनको भी आप अपनी टीम में ट्राई करना, ठीक है। एंड यस, अगर पाकिस्तान बॉलिंग करेगा एंड मूसा खान को मूसा खान खेलते हैं तो फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग करेगा तो मूसा खान को भी ट्राई कर लेना, ठीक है। आफ्टर टॉस फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे मिलेगा। जे लेंथम को थोड़ा मोड़ा बैटिंग आता है तो ये ध्यान देना, ये इनका शायद स्पिन जो है पाकिस्तान वो खेल लेगा, ऐसा मेरा मानना है। एस डेवी बेस्ट चॉइस है, मैथ्यू हे है एंड जैक बॉयल, ये तीन आई थिंक सबसे बेस्ट ऑप्शन है सी के के लिए। एक एक्स्ट्रा प्लेयर है वो आपके गट्स के ऊपर लेना है, किसको लेना है किसको नहीं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया, पसंद आया तो लाइक कर देना एंड यस चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाओ जल्दी से। Thank you guys.